Plus one class chapter four question number six by mathematical induction prove that one into two plus two into three plus three into four plus one up to n into n plus one is equal to one by three n into n plus one n plus two for all n belongs to N. हमें ये प्रूव करना है। सबसे पहले हम सोल्यूशन जो स्टार्ट करेंगे, put n is equal to one, n को वन पुट करेंगे, वो लेफ्ट हैंड साइड में पुट करोगे आप लोग। लेफ्ट हैंड साइड ये लेंगे हम लोग n into n plus one, यहाँ n की जगह पे वन पुट करेंगे, one into one plus one ये आएगा one into two two. Now right hand side में आप पुट करो, राइट हैंड साइड में n की जगह वन करिए, one by three into one, one plus one into one plus two, ये आया one by three, one plus one is two and one plus two is three, ये कैंसिल हो गया और आपके पास कितना आया two. Therefore left hand side equal to right hand side. Therefore result is true for n is equal to one. Result n is equal to one के लिए ट्रू हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा है वो लेट करना है। Let result is true for n is equal to k. n is equal to k के लिए हम करेंगे, जो गिवन इक्वेशन है उसमें n की जगह पर हम k कर देंगे, ये आएगा one into two plus two into three plus three into four plus one up to k into k plus one is equal to one by three k, k plus one, k plus two. ये हमारे पास इतना आ गया। अब हमें करना है एडिंग। एडिंग के लिए हमें रफ में लेफ्ट हैंड साइड में इस साइड कर देती हूँ बेटा, यहाँ से क्लियरली हो जाएगा आपको। लेफ्ट हैंड साइड में हम n की जगह पर k प्लस वन पुट करेंगे। यहाँ पर ये क्या है, n की जगह पर करोगे k plus one into k plus one plus one, k plus one plus one means ये बना आपके पास k plus one into k plus one plus one is two. ये लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास आ गई। नाउ राइट हैंड साइड के लिए हम लोग यहाँ पर ये जो है यहाँ पर n की जगह पे k प्लस वन करेंगे तो वो देखिए क्या बनेगा, वन बाय थ्री n की जगह पर k plus one, then k plus one plus one, then k plus one plus two. तो ये हमारे पास यहाँ पे आएगा one by three k plus one k plus two into k plus three. ये देखो k plus one plus two is k plus three. Means जब हम आंसर क्वेश्चन करेंगे, सॉल्व करेंगे, एडिंग में हम ये लिखेंगे एंड जो आपके पास आंसर आएगा वो ये आना चाहिए। उसके लिए देखिए एडिंग करिए आप लोग, क्योंकि ऐड हो रहा है इसलिए हम एडिंग करेंगे। Adding k plus one into k plus two, k plus one into k plus two to both sides, दोनों साइड्स हम ऐड करेंगे।
ये पहला वैसे ही लिखिए one into two plus two into three plus three into four plus one up to यहाँ पे आएगा k into k plus one यहाँ तक हमने सेम लिख लेना है। देन इसके बाद ऐड करना है जो हमने करना है, यहाँ पर k plus one into k plus two is equal to यहाँ पे जो है आपके पास राइट साइड वो लिखिए one by three k k plus one into k plus two plus यहाँ पर कितना आएगा इसका ऐड करोगे तो k plus one into k plus two. यहाँ से करिए राइट साइड को हमने सॉल्व करना और आंसर ये आना चाहिए, इस तरह से आंसर आना चाहिए। इसको आपने जब भी सॉल्व करना है सबसे पहला काम हमारा होना चाहिए इनमें से जो चीज कॉमन निकलती है हम कॉमन निकालेंगे। यहाँ से k प्लस वन और k प्लस टू कॉमन निकल रहा है, k प्लस वन और k प्लस टू, तो देखिए आपके पास बचा क्या k और अपॉन थ्री, बाकी ये दोनों निकल गए बाहर, प्लस ये भी पूरा निकल गया, वन बचा। Now take LCM k plus one into k plus two and LCM लोगे तो यहाँ थ्री आएगा, k प्लस थ्री वन ज़ा थ्री। तो चेक करिए आपका आंसर वन बाई थ्री, इसको ऐसा लिख सकते हो आप लोग one by three into k plus one into k plus two into k plus three. आप आंसर चेक कीजिए, बिल्कुल सेम आया है, one by three k plus one k plus two and k plus three. Therefore result is true for n is equal to one, k plus one. Result is true for n is equal to k plus one. ये तीन लाइंस बेटा लिखनी बहुत जरूरी है, नहीं तो हाफ मार्क्स आपका कैंसिल हो जाएगा। But result is also true for n is equal to one. ये रिजल्ट जो है आल्सो ट्रू है किसके लिए, n is equal to one के लिए। हम सबसे पहले प्रूव कर चुके हैं। Therefore result is true for all n belongs to N. सारे नेचुरल नंबर्स के लिए ये रिजल्ट ट्रू है। थैंक यू बेटा।